Leprosy control programme. Control programmes जो है मोस्टली फिफ्टीन मार्क्स में आते हैं तो उसके अकॉर्डिंग जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट है वो सब मैंने इसमें लिख दिया है और प्रेजेंट भी किया है ताकि आपको पेपर में आसानी हो। प्रोग्राम मैनेजमेंट, देखो सबसे पहले प्रोग्राम मैनेजमेंट की ज़रूरत क्यों है? क्योंकि जब डिज़ीज़ बहुत ज़्यादा फैलने लगती है तो उसके कंट्रोल के लिए प्रोग्राम्स बनाए जाते हैं ताकि डिज़ीज़ को जल्दी से जल्दी कंट्रोल में किया जा सके और ख़त्म किया जा सके। सबसे पहले 1955 में गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया ने लॉन्च किया National Leprosy control programme, ठीक है, जिसको हम NLCP बोलते हैं। उसके बाद 1982 में मल्टी मल्टी ड्रग थेरेपी को इंट्रोड्यूस किया गया, ठीक है, और 1983 में 1983 में क्या हुआ, जो 1955 वाला गवर्नमेंट ने जो प्रोग्राम चलाया था वो चल रहा था NLCP, ठीक है, उसको किसमें कन्वर्ट कर दिया, NLEP, national leprosy eradication programme में। 2005 में आ, क्या हो गया, नेशनल लेवल से ना बहुत ही ज़्यादा लेप्रोसी कम हो गई, मतलब इस प्रोग्राम का बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ। 2012 में मतलब जो एरिया बच्चे थे एंडेमिक डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, 209 जो कि किसमें आते थे, 16 स्टेट्स में आते हैं, ठीक है, आ, उनके लिए एक प्लान बनाया गया फाइव ईयर प्लान 2012 से 2017 तक। और National Leprosy control programme 1955 में जो लॉन्च हुआ, उसके ऑब्जेक्टिव्स देखो, आपको कोई भी प्रोग्राम लिखते हो ना, सब में आपने यही ध्यान रखना है कंट्रोल प्रोग्राम्स में। जैसे पहले तो आप लिख दो ये आ, सारे ईयर्स के नाम, ठीक है, और उसमें क्या क्या हुआ ये सब लिख दो, और अच्छे से प्रेजेंट भी करना है ना, क्योंकि उससे मार्क्स अच्छे आएँगे आपके। आ, सब ये सब लिखने के बाद उसके बाद आपने वन बाय वन प्रोग्राम लिखना है। जैसे उसमें सबसे इंपॉर्टेंट ऐसे हेडिंग्स बना के, पैराग्राफ में नहीं लिखना आपको, हेडिंग्स बना के लिखना है। जैसे ऑब्जेक्टिव्स, स्ट्रेटजीज, ये मेन पॉइंट आपके होने चाहिए, उसके अंदर आपको लिखना है। और लास्ट में जैसे लेप्रोसी डे कब आता है, ये सब चीज़ें लास्ट में उसको एंड करते हैं ना, जैसे हम किसी आंसर को, तो लास्ट में वो चीज़ें लिखनी होती हैं जिसके आपका पेपर है वो इफेक्टिव लगता है। इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या है, to make the infectious case, जो भी इन्फेक्ट मतलब जो लेप्रोसी वो इन्फेक्शियस डिजीज जैसे मानी जाती है, जैसे मैंने आपको डेफिनेशन में बताया था, उसको नॉन इन्फेक्शियस स्टेज में भी बदला जा सकता है बाय ट्रीटमेंट। तो इसका ऑब्जेक्टिव मेन यही था, ठीक है, ताकि प्रॉब्लम कम हो सके। इसके लिए स्ट्रेटजीज मतलब उन्होंने क्या क्या तरीके अपनाए, लेप्रोसी को जल्दी डिटेक्ट करना, ठीक है, उसका जल्दी ट्रीटमेंट होगा, अगर ये सब होगा विद, ठीक है, जल्दी उसको डिटेक्ट कर लिया जाएगा, जल्दी ट्रीटमेंट उसका कर दिया जाएगा, तो ऑब्वियसली उसको ट्रीटमेंट के द्वारा इन्फेक्शियस केस से नॉन इन्फेक्शियस केस में बदला जा सकता है। देखो हर प्रोग्राम ऐसे ही होता है, strategies, early detection, early treatment, ऐसा कुछ ही होता है ज़्यादातर, ठीक है, बस थोड़ा थोड़ा डिफरेंस होता है, वो आपको नोट करना होता है। Early treatment with the sulphone monotherapy, जैसे देखो इसमें डिफरेंट पॉइंट ये है कि जैसे देखिए जो भी आप अभी तक मैंने प्रोग्राम्स बनाए आपको बताए थे, पढ़ाए हैं, उसमें ऐसा नहीं था कि मोनोथेरेपी वगैरह ऐसे कोई कंसेप्ट नहीं आया, पर इसमें है कि 1955 में वो चल रही थी पहले इनकी मोनोथेरेपी, ठीक है। उसके बाद मैं अगले प्रोग्राम में बताऊंगी आगे इसके बारे में। To give the health education देना पेशेंट को, उसकी फैमिली को, कम्युनिटी को डिजीज़ के बारे में। उसके बाद अबाउट NLCP, इसके बारे में जो सल्फोन केमोथेरेपी है, ठीक है, वो क्या है, उसकी डोज ऐसे बढ़ाई जाती है, जैसे शुरू किससे, टेन एम जी से कहाँ तक, हंड्रेड एम जी एक मंथ में, सिक्स मंथ्स में ये मेडिसिन है सिक्स मंथ्स की, ठीक है। इवन आफ्टर टू डिकेड्स के बाद भी जब इसका अच्छा रिजल्ट नहीं आया, जैसा सोचा था वैसा रिजल्ट नहीं आया, ठीक है, इस प्रोग्राम का जो 1955 में चला, इसके कारण क्या थे, ठीक है, रीजंस क्या थे, सल्फोन मोनोथेरेपी रेजिस्टेंस। देखो अगर हम एक एक ड्रग यूज़ करते हैं ना तो उसका ऑब्वियसली रेजिस्टेंस हो ही जाएगा उससे, ठीक है। तो administration shortfall in main man power, frequent transfers of medical officers, lack of interest of doctors, delay in release of funds. उसके बाद जब इसके रिजल्ट अच्छे नहीं आए तो उसके बाद चला NLEP, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा, मतलब उसी की कंटिन्यूशन है, पर इसमें क्या होता है, इसमें जो स्ट्रेटजीज वगैरह है ना वो फॉर्मुलेटेड बनाई तो जाती हैं सेंट्रली, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा। The programme is implemented by, पर वो लागू कहाँ पे, मतलब किसके द्वारा की जाती हैं, स्टेट्स में, यूटीज़ उनके द्वारा अलग से, ठीक है। विज़न, इसका जो विज़न था लेप्रोसी फ्री इंडिया, इसको आपको ऐसे अंडरलाइन करके लिखना है तो इफेक्टिव लगेगा। लेप्रोसी फ्री इंडिया जो इसका विज़न था। ऑब्जेक्टिव्स, इसके ऑब्जेक्टिव्स वही अर्ली डिटेक्शन, ठीक है, और रेगुलर ट्रीटमेंट, पर इसमें क्या आ गया, multi drug therapy, intensified health education देनी, वही सेम सा है, बस इसमें क्या आप लिख के देना है, multi drug therapy strategies, early detection, complete and proper treatment, carrying out household contact service for early detection, involvement of ASHA workers. जैसे जो आशा वर्कर्स होते हैं वो क्या करते हैं, वो किसी पेशेंट्स को जैसे लेके आते हैं हॉस्पिटल्स का प्रॉपर ट्रीटमेंट करवाते हैं, तो तब इनको इंट्रोड्यूस किया गया था। उसकी फॉर्म, फुल फॉर्म क्या होती है, जैसे हम aggregated social health activities in the detection as completion of treatment, self reporting in P H C. P H C होता है प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स में सेल्फ रिपोर्ट करना, ठीक है, इसके लिए इंकरेज करना चाहिए लोगों को, ठीक है। लेप्रोसी कंट्रोल, ठीक है, उसके बाद है जैसे लेप्रोसी कंट्रोल में सारे प्रोग्राम्स के लिए जैसे सब में आता है ये सब, मिनिमम रिक्वायरमेंट्स क्या होती हैं, मेडिकल मेजर्स, मतलब अर्ली केस डिटेक्शन हो गया, मल्टी ड्रग थेरेपीज होगी, ये सब आता है मेडिकल मेजर्स में। Social support programme managements evolution, इसके three main goals leprosy control programme के, टू इंटरप्ट ट्रांसमिशन, जैसे ट्रांसमिशन ही ना हो, जैसे मैंने आपको बताया स्टार्टिंग में कि इन्फेक्शियस डिजीज़ को नॉन इन्फेक्शियस में ट्रांसफ़र कर देते हैं बाय मेडिसिन, बदल देते हैं। ट्रीट करना, प्रिवेंट करना डेवलपमेंट ऑफ एसोसिएटेड डिफॉर्मिटीज़, क्योंकि इस डिजीज़ में क्या होता है, एडवांस्ड स्टेज में डिफॉर्मिटीज़ हो जाती हैं, जैसे लॉस ऑफ फिंगर्स, ठीक है, ऐसा कुछ हो जाता है। Medical measures, estimation of problem, early case detection, chemotherapy. Chemotherapy में क्या आता है? मोनोथेरेपी और मल्टी ड्रग थेरेपी। मोनोथेरेपी में तो सिर्फ डैप्सोन जो 1981 तक मेडिसिन यूज़ की गई, और उसके बाद मल्टी ड्रग थेरेपी जो इंट्रोड्यूस हुई 1982 में, ठीक है, जो अब चल रही है। उसका एम क्या है? To control the infectious, to convert the infectious case into the non infectious case. इसके लिए ऑब्जेक्टिव्स अर्ली डिटेक्ट करना, अर्ली ट्रीटमेंट करना, ये सब आपने लिखना होता है। उसके बेनिफिट्स, बेनिफिट्स हैं मतलब जो मल्टी ड्रग थेरेपी है उसकी शॉर्ट ड्यूरेशन, कम टाइम के लिए लेनी पड़ती है ऑब्वियसली, ठीक है, और हाई हाई क्योर रेट होता है इसका, हाई क्योर रेट होता है, रिस्क कम होता है, रेजिस्टेंस नहीं होता, ठीक है, मल्टी ड्रग से। Surveillance, clinical surveillance of cases after completion of treatment is an important part बन गया है। देखो अगर जब ट्रीटमेंट ख़त्म हो जाता है तो उसके बाद बार बार टेस्ट करवाना, इस चीज़ को बोलते हैं। जैसे पॉसीबैसिलरी और मल्टी बैसिलरी के केस हम देखते हैं। पॉसीबैसिलरी में टू इयर्स तक, मतलब एक जब ट्रीटमेंट कंप्लीट हो गया उसके बाद after one year and then after one year, two years तक ऐसे डिटेक्शन करवाना होता है, एग्जामिनेशन फिर से टेस्ट करवाना होता है चेक करने के लिए कि फिर से तो नहीं कहीं डिजीज़ का रिलैप्स हो रहा। उसके बाद मल्टी बैसिलरी में फाइव इयर्स तक होता है। Rehabilitation, physical and mental restoration, जैसे मैंने आपको बताया कि डिफॉर्मिटीज़ हो जाती हैं इसमें एडवांस्ड स्टेज में लेप्रोसी में, तो इसके लिए physical and mental restoration, health education देनी, ठीक है। लेप्रोसी कंट्रोल इज़ पुअर, क्यों पुअर है? Because of the patients compliance with the compliance with the drug regimen, मतलब उनका विश्वास नहीं है एक तो ड्रग रेजिमेन पे, क्योंकि लोग इसको, इस डिजीज़ को पनिशमेंट बाय गॉड मानते हैं, इसीलिए। हाई ड्रॉप आउट रेट्स, जैसे कई पेशेंट्स क्या होता है बीच में अपनी मेडिसिन छोड़ देते हैं, प्रॉपर ट्रीटमेंट करवाते ही नहीं है, तो इस कारण उसको प्रॉपर इसलिए एजुकेट करना चाहिए ताकि रेगुलर ट्रीटमेंट करवाएँ और रिपीटेड एग्जामिनेशन ट्रीटमेंट के इवन आफ्टर ट्रीटमेंट के ख़त्म होने के बाद भी ना रिपीटेड एग्जामिनेशन कराएँ और सेल्फ केयर, इसके लिए हेल्थ एजुकेशन देनी बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। और लोगों को समझाना चाहिए it is not hereditary disease नहीं है, ये एक क्योरेबल डिजीज़ है जो कि ठीक हो सकती है। और not all the patients are the infectious, सारे पेशेंट इन्फेक्शियस नहीं होते। लेप्रोसी डे, जैसे आप मैंने आपको बताया कि लास्ट में ये आपको लिखना है लेप्रोसी डे जब हम क्वेश्चन को एंड करते हैं। Fourth Sunday, every fourth Sunday of the January में मनाया जाता है ये डे, सिंस 1954 से, 1954 से मनाया जाता है। जैसे इस बार 2023 में कौन सा आया था? 29 जनवरी को। उसका थीम क्या था? एक्ट नाउ एंड लेप्रोसी। ऐसी आपको लिख के आपके क्वेश्चन की एंडिंग करनी है, ठीक है। Thank you.